नमस्कार बच्चों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है Gurukul of Sciences में और आप देख रहे हैं IS mathematics. तो जैसे कि लास्ट क्लास में हम लोग बात कर रहे थे differentiation की, तो आज देखो अपने पास टॉपिक है differentiation of a function multiplied with constant. कि भाई ऐसा भी तो हो सकता है आपका जो फंक्शन है उसको कांस्टेंट से मल्टीप्लाई किया गया हो। बात समझ रहे नहीं समझ रहे? जैसे देखो अपने पास एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में क्या है, अपना sine inverse x x function है, इस फंक्शन को देखो कांस्टेंट से मल्टीप्लाई किया गया है। एक्स स्क्वायर अगेन अपना एक फंक्शन है, इसको के कांस्टेंट से मल्टीप्लाई किया गया है, तो इसका जो है derivative किस तरीके से हम फाइंड आउट करेंगे। तो रूल क्या कहता है, रूल ये कहता है सर कि जैसे आप differentiation कर रहे हो किसी कांस्टेंट मतलब किसी फंक्शन का और उस फंक्शन से कोई मल्टीप्लाई हो रहा है कांस्टेंट, ऐसे हमने लिख लिया इसको, एफ एक्स क्या है अपना कोई फंक्शन है के कांस्टेंट उससे मल्टीप्लाई हो रहा है, तो रूल ये कहता है सर आपका जो कांस्टेंट है ना वो differentiation से बाहर हो जाता है। यहाँ हम कहते हैं derivative से जो है हम इसको बाहर कर देते हैं, जो प्रोसेस है अपना, अब इसको इस तरीके से करेंगे। इसी चीज को देखो यहाँ यूज करते हैं हम लोग, और उम्मीद करता हूँ आप लोगों को जो है फॉर्मूले याद होंगे। तो इधर मैं लिखता हूँ d y by d x, तो सर y की जगह पे हम ये पूरा पुट कर सकते हैं, ये क्या हो जाएगा d by d x, bracket में बताएं sir three sine inverse x, very good, then क्या आएगा अपना प्लस में के एक्स स्क्वायर। अब देखो हमने लास्ट क्लास में सीखा था differentiation कैसे किया जाता है, टर्म बाय टर्म किया जाता है क्या, वेरी गुड। तो यहाँ भी जब टर्म बाय टर्म differentiation करेंगे तो d y by d x ये हो जाएगा अपना d of d x three sine inverse x, very good, plus d by d x k x square. अब आप देखें यहाँ पे जो अपना साइन इनवर्स एक्स क्या है, फंक्शन, वेरी गुड, फंक्शन के साथ क्या मल्टीप्लाई हो रहा है बोलो भाई, कांस्टेंट मल्टीप्लाई हो रहा है क्या, वेरी गुड। यहां भी देखो एक्स स्क्वायर अपना फंक्शन है, एक्स स्क्वायर के साथ क्या मल्टीप्लाई हो रहा है अपना कांस्टेंट। तो अभी रूल देखा हमने, कांस्टेंट को क्या कर देंगे, derivative से बाहर कर देंगे। चलो भाई आप लोग कह रहे हो तो कर देते हैं। तो ये हो जाएगा सर अपना three d by d x sine inverse x, very good, और ये बचेगा सर अपना k d by d x अंदर में एक्स स्क्वायर। अब तो यहां देखो सर साइन इनवर्स एक्स का derivative क्या होगा बोलो, लास्ट क्लास में हमने लिखे थे ना फॉर्मूले, क्या था three one divided by one under root one minus x square, very good. और सर एक्स स्क्वायर का derivative पावर आगे एक पावर कम।
तो भाई ये लो, जीत गए हम जंग और निकाल दिया हमने इसका derivative. तो ये हो गया one minus x square sir two x के, ये फाइनली आंसर आ गया। तो ये देखो अपने पास रूल था कि अगर आपका कोई फंक्शन है और कांस्टेंट से मल्टीप्लाई हो रहा है तो आप उसको इस तरीके से करते हैं। मान लो अगर सिर्फ आपसे कांस्टेंट की बात करी जाए, आप derivative निकालें सिर्फ कांस्टेंट का, तो सर आंसर क्या आता है उसका, जीरो आता है। ये हम पहले भी देख चुके हैं। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को समझ आया होगा। अभी नया रूल सीखते हैं जिसको बोलते हैं product rule. So now let discuss अपना product rule. तो देखो जी, product rule क्या कहता है? product rule का कहना बड़ा ही सिंपल है। क्या कहता है product rule? बड़ा ही सिंपल है। मान लेते हैं अपने पास दो फंक्शन है प्रोडक्ट में, लाइक अपने को derivative करना है, दो फंक्शन मल्टीप्लाई हो रखे हैं f x g x. Example से आपको ज्यादा अच्छा समझ आएगा अभी। तो रूल ये कहता है सर, आप क्या करोगे, पहले आप करोगे derivative ऑफ फर्स्ट फंक्शन, तो differentiation of f x and second function को आप एज इट इज लिख लोगे, सेकंड अपना सेम का सेम, प्लस फर्स्ट फंक्शन अपना as it is, then differentiation of second function, तो ये हो जाएगा d by d x of g x. अच्छा, derivative को जो है ना, जैसे मान लो आपका एफ एक्स का derivative है, ठीक, तो आप इसको ना इस तरीके से भी लिख सकते हो सर, एफ डैश एक्स। इस डैश का मतलब होता है सिंगल derivative, लाइक आप एक बार जो इसको डिफरेंशिएट कर चुके हो। तो अगर हम इस रूल को लिखना चाहें तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, f dash x g x plus f x g dash x. तो देखो ये जो है इसका कहना है। तो अब ये क्वेश्चन देख लेते हैं ताकि अपने को रूल जो है वो अच्छे से क्लियर हो जाए। तो क्वेश्चन देखो कहता है कि y अगर मान लो अपना ये है e की पावर x sin x, आप जो है इसका dy by d x calculate करें। तो समस्या क्या है, e की पावर x अपने आप में फंक्शन, sin x अपने आप में फंक्शन। सर जी देखो कंपेयर करवाओ इससे, e की पावर x आ गई fx के इक्वल, sin x आ गया अपना gx के इक्वल, ऐसा ही भाई। तो रूल लगाना स्टार्ट करें, चलो मेरी हेल्प करना आप लोग। तो मैं लिखता हूं जी dy by d x, पहले क्या करना है मुझे, differentiation of first function that is d of d x of e x, यानी differentiation ऑफ ई एक्स और sin x अपना एज इट इज, प्लस अब यहां पे क्या करना है अपने को, फर्स्ट फंक्शन को सेम लिखना है, यानी e की पावर x इंटू में differentiation ऑफ सर किसका, sin x का। बहुत बढ़िया। E की पावर x का derivative क्या था याद है आप लोगों को, चलो मैं इधर फॉर्मूले लिख देता हूं ताकि जो अपने को समझने में आसानी हो जाए। Differentiation ऑफ e की पावर x होता है e की पावर x, और differentiation ऑफ साइन एक्स होता है, साइन भैया का जो आंसर है वो कोस हो जाता है, है कि नहीं भाई? तो ये कोस एक्स हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो ई की पावर एक्स, तो इसको तो कोई रत्ती भर भी जो है फर्क नहीं पड़ता। कहता है भाई हम ढीठ थे, हम ढीठ हैं और ढीठ ही रहेंगे। बहुत बढ़िया। Sine x as it is, e की पावर एक्स अपना ऐसे का ऐसे, और साइन का derivative सर कोस, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो ये हो गया कोस एक्स। दोनों में कुछ कॉमन दिखाई दे रहा है क्या आप लोगों को? तो फाइनली अपना d y by d x आया, ई की पावर एक्स कॉमन ले लो sir, sine x plus cos x. तो ये जो है अपना आंसर आ गया। मतलब इस तरीके से जो है हमें product rule को यूज करना है। तो ये product rule था। अभी एक रूल और है, बेसिकली दो रूल तो अपने पास दो बचे हुए। अभी नेक्स्ट देखते हैं अपने पास quotient rule, और उसको भी जो है मैं आपको एग्जाम्पल की हेल्प से एक्सप्लेन करूंगा। So now let's talk about quotient rule. Quotient rule का देखो सर क्या कहना है, जैसे product rule में क्या था कि अपने दो फंक्शन थे मल्टीप्लाई में, है कि नहीं भाई? यहाँ जो है ना सर आपके दो फंक्शन होते हैं डिवाइड में। तो लाइक आपसे पूछ ले derivative of f x divided by g x, कहता है जी बड़ा मसला हो गया, दो फंक्शन है अपने और डिवाइड में है, हमें इनका क्या निकालना है सर, derivative निकालना है। तो quotient rule का ये कहना है कि आप घबराओ मत, मेरे पास आओ भाई, मैं निकाल के दूंगा तुम्हें आंसर, क्यों टेंशन ले रहे हो। इसमें क्या करना है आपने, नीचे वाले का स्क्वायर कर देना है, तो जी एक्स का जो है स्क्वायर कर देंगे हम, इस तरीके से लिख लेते हैं। ऊपर क्या आएगा, आप पहले differentiation करोगे फर्स्ट फंक्शन का, मतलब ऊपर वाले का, तो differentiation of एफ एक्स और अपना जी एक्स जो है वो एज इट इज रहने का रहेगा भाई as it is, minus differentiation of g x और अपना एफ एक्स जो है वो एज इट इज रहेगा। तो एक सवाल देख लेते हैं, उससे क्या अपने को क्लियर हो जाएगी चीज जो है हमें quotient rule किस तरीके से लगाना है। तो जी अपने पास y है, जैसे पिछली बारी देखा था हमने, इस बारी ये ले लेते हैं, e की power x divide by sine x। कहता है सर आप इसका dy by D x निकालें। तो क्योंकि यहाँ पे देखो अपना एक एफ एक्स है और ये ऊपर वाला जो है नीचे वाला जी एक्स है और ये डिवीजन में है, तो हम क्या करेंगे सर यहाँ पे जो है quotient rule के पास जाएंगे, कहेंगे भैया हमारे तो हो गए हाथ खड़े, अब आप बताओ क्या करो। quotient rule कहेगा अरे घबरा क्यों रहे हो, मेरी स्टेटमेंट यूज कर लो, ये फॉर्मूला लगाओ और आंसर ऐसे चुटकी बजा के ले जाओ। तो देखो लगाते हैं फॉर्मूला, अब quotient rule जो है लगाना तो पड़ेगा ही। जी एक्स क्या है अपना, साइन एक्स, कंपेयर कराएं सर, जी एक्स का क्या करना है अपने को, स्क्वायर करने को मांगता है क्या, नीचे क्या करेंगे बोलो, स्क्वायर करेंगे। बहुत बढ़िया, तो इधर जो है देखो आ जाएगा साइन एक्स का जी सर स्क्वायर, फिर क्या करना है differentiation ऑफ फर्स्ट फंक्शन यानी कि d by d x e की पावर एक्स और जी एक्स को अपन ने ऐसे का ऐसे ही रहने देना है, तो मल्टीप्लाई में साइन एक्स।
Minus differentiation of sine x. देखो अब नीचे वाले की बारी आई, क्या भैया वो कहते हैं ना हर कुत्ते का दिन आता है, तो पहले ऊपर वाले का आया, अब नीचे वाले का आ गया। तो differentiation ऑफ साइन एक्स और ऊपर वाले को हमें जो है वो एज इट इज ही रखना है, तो मल्टीप्लाई में ई की पावर एक्स। तो भाई मेरी करो हेल्प जरा, तो dy by D x को निकालने में यहाँ पे बताएं सर ई की पावर एक्स का derivative क्या, ई की पावर एक्स ही है, क्योंकि ई की पावर एक्स क्या आता है अपना, ढीठ था, ढीठ है और ढीठ ही रहेगा। वो क्या कहते हैं जी, ढीठ बाय नेचर, वही e की पावर एक्स। साइन एक्स का derivative सर क्या कह रहे हो, कोस एक्स होता है, चलो भाई कह रहे हो तो मान लेते हैं। तो ये हो गया अपना कोस एक्स, ई की पावर एक्स अपना एज इट इज, और नीचे साइन भैया का स्क्वायर है, तो नीचे आ गया अपना साइन एक्स का स्क्वायर। ऊपर कुछ कॉमन दिखाई दे रहा है कि आपने को ई की पावर एक्स कॉमन दिखाई दे रही है, चलो कह रहे हो तो कॉमन है तो भाई निकाल लेंगे बाहर। यहाँ क्या बचेगा, sine x minus cos x divide में सर साइन एक्स का स्क्वायर। तो ये आ गया अपना dy by D x. अभी देखो हम लोग क्या कर रहे हैं, हम, अ, जो है एक रूल पढ़ते हैं फिर उसका एक एग्जाम्पल देखते हैं, बट पेपर में तो ऐसा नहीं होता ना सर। पेपर में क्या होता है, अ, combined होते हैं सारे रूल, फिर हमें जज करना पड़ता है कौन सा रूल जो है वो कहाँ लगेगा, और वो हम कब सीख पाएंगे, जब हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। तो फिलहाल ना बस एक रूल और बचा है अपने पास, प्यारा सा रूल है, और रूल है अपना chain rule, काफ़ी इंपॉर्टेंट रूल है। अ, इनफैक्ट आपका कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं है जिसके अंदर chain rule ना लगता हो। सो भैया अपना लास्ट रूल chain rule, और सबसे इंपॉर्टेंट रूल है क्योंकि हर सवाल में अपना जो है वो chain rule लगता है। अ, chain rule का क्या कहना है, अ, इमेजिन करो, मतलब ऐसा मानते हैं कि अपना जो y है वो कुछ ऐसे होता है, y होता है सर अपना, अ, f function का कुछ एंगल होता है और उसके कुछ पावर होती है, है ना। तो chain rule का ये कहना है कि पहले आप डिफरेंशिएट करते हैं पावर को, मतलब पावर आगे एक पावर कम। तो अगर मैं chain rule की बात करूं और मैं लिखना चाहूं भाई dy by D x, तो मैं लिखूंगा सबसे पहले सर हमें डिफरेंशिएट करना पड़ेगा इस फंक्शन का, तो ये पूरा एज इट इज और ये पावर, ठीक। तो इसमें हम सीधा वो फॉर्मूला लगा देते हैं, पावर आगे एक पावर कम, ऐसा ही। तो पहले तो आप करो इसका डिफरेंशिएट, ठीक। इसके बाद आप डिफरेंशिएट करोगे इस फंक्शन को, तो देन मल्टीप्लाई में differentiation of that function which is f of some angle, मतलब फंक्शन है और उसका कुछ एंगल है। अभी आपको समझ आएगा कि मैं क्या रामायण लिख रहा हूं। फंक्शन का डिफरेंशिएट करने के बाद आप आते हो सर differentiation एंगल के पे, तो यहां पे लिखोगे आप डॉट differentiation ऑफ एंगल, तो ना एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, मतलब दो तीन एग्जाम्पल देखते हैं तो आपको डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी देखने को मिल जाएगी और आपको chain rule भी जो है वो अच्छे से समझ आ जाएगा। मानो अपने पास y गिवन है लॉग और यहाँ पे एंगल गिवन है लॉग का sin x और इस पूरे का स्क्वायर है, ठीक सर। तो सबसे पहले देखो जब हम derivative लिखेंगे यानी कि dy by D x, तो एक बार तो मैंने बिल्कुल ऐसे तरीके से लिख के दिखाता हूं आपको ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो फ्यूचर में। तो यहाँ पे हो जाएगा sir d of d x पूरा का पूरा ये log sin x, very good, का स्क्वायर, ठीक, मल्टीप्लाई में d by d x log sin x, multiply में d by d x of sine x। आप कंपेयर करवाओ, मैंने बिल्कुल यही रूल फॉलो किया है, पहले पूरे इसका एक्सप्रेशन का, देन अपने फंक्शन का, लॉग फंक्शन अपना, देन उसके एंगल का, एंगल अपना साइन है, ठीक। तो यहां क्या करेंगे सर, पावर आगे एक पावर कम, तो इसका आंसर हो गया अपना टू लॉग साइन एक्स, है कि नहीं भाई। और इसका आंसर क्या होगा, लॉग का derivative क्या होता है याद आपको, लल्लन भैया का derivative, लल्लन भैया का derivative भूल गए, तो d by d x Lallan x या लॉग एक्स, मैथ में एक ही बात है, ये होता है अपना वन बाय एक्स। यहाँ पे एक्स क्या है अपना साइन है, तो ये हो जाएगा अपना one by sine x, very good. Multiply में साइन भैया का derivative कॉस होता है, वेरी गुड, तो ये हो गया अपना कोस एक्स। तो क्या लिख सकता हूं मैं, कोस बाय साइन अपना कोट हो गया, तो ये हो गया two cot log sine x, ये आ गया सर इसका derivative. तो आप हर एक क्वेश्चन में जो है chain rule तो फॉलो करते ही करते हो, भले ही आपका product rule लगे या ना लगे, सिमिलरली भले ही आपका quotient rule लगे या ना लगे, बट chain rule जो है वो हर क्वेश्चन में यूज होता है। एग्जाम्पल देखते हैं दो तीन, आपको और अच्छे से क्लियर होगा और फिर बात भी करते रहेंगे साथ साथ में आप लोगों से। सो क्वेश्चन देखो, ये वैरायटी है एक और अपनी chain rule की। यहाँ पे क्या ई की पावर में कुछ कुछ लिखा हुआ है, ठीक। तो यहाँ पे ना पहले आप ई का ही differentiation करते हो, मतलब पहले पावर का नहीं करते, ई की पावर में पहले ई का करा जाता है, फिर हम इस पे पहुंचते हैं ऊपर वाली चीज पे। तो अगर इसका हमें differentiation करना हो ना, तो देखो हम chain rule से इसको ऐसे लिखेंगे d y by d x, sir help करिएगा मेरी, तो सबसे पहले d y by d x पूरा ये ई की पावर टेन इनवर्स एक्स की पावर थ्री, देन मल्टीप्लाई में sir d by d x tan inverse की पावर थ्री Then d by d x, देखो बारी बारी से चलते आ रहे हैं, टेन इनवर्स एक्स और सबसे लास्ट में इसका angle d by d x, angle क्या है अपना x। तो ये इसका अपना एक्सप्रेशन आ गया। सबसे पहले अपन लोगों ने e की पावर का differentiation मतलब e का ही करा है, देन उसका ये जो पावर लिखी हुई है पूरी ये आ गई, फिर फंक्शन आ गया और फिर इस फंक्शन का जो एंगल है वो आ गया। तो इस तरीके से जो हमें इसका differentiation करना है। तो e तो भाई ढीठ रहता है, e कहता है जी हम नहीं सुधरते, e का तो वही रहता है आंसर, e की पावर ये अपना as it is tan inverse x की पावर थ्री, बट यहाँ पे देखो क्या होगा, पावर आगे एक पावर कम, बहुत बढ़िया। तो ये हो जाएगा थ्री टेन इनवर्स एक्स का स्क्वायर। टेन इनवर्स एक्स का याद है क्या आपको फॉर्मूला क्या होता है, one divided by one plus x का स्क्वायर, और x का derivative सर क्या होता है, वन ही होता है। तो बस अब इसको सलीके में लिख लेते हैं, आंसर आ गया अपना। तो ये हो गया सर अपना थ्री टेन इनवर्स एक्स इसका स्क्वायर इंटू में e की पावर टेन इनवर्स एक्स इसका cube divided by one plus x square. तो देखो chain rule को जो है हमें इस तरीके से यूज करना होता है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को समझ आ रहा होगा। और एग्जाम्पल देख लेते हैं, थोड़ा और क्लियर हो जाएगा। वैसे तो आप लोगों ने करा हुआ होगा, ये उनके लिए जो बिल्कुल जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं मैथ को, लाइक कीजिए यार, मैथ को चूज कर लेते हैं ऑप्शनल में ना, तो उनको जो है काफ़ी हेल्प मिलने वाली है इस अपने सीरीज से, और बाकी बच्चों को तो खैर मिलेगी help. So sir next question, अगर आप इस क्वेश्चन को देखोगे ध्यान से तो यहाँ पे कौन सा रूल लगेगा सर, अपना quotient rule लगेगा और chain rule तो लगेगा यहाँ पे, समझ लियो ना बात को। तो करें फिर स्टार्ट, चलो भाई हेल्प करिएगा मेरी। देखो तो d y by d x, सबसे पहले मैं quotient rule के पास जाऊंगा और कहूंगा quotient भैया अपना रूल बताएं मुझे, क्योंकि मुसीबत आन पड़ी है हमारे ऊपर, हमें जो है एक एक्सप्रेशन को डिफ्रेंशिएट करना है। तो यहाँ पे हो जाएगा साइन थ्री एक्स का स्क्वायर, ऊपर क्या आता है sir, differentiation of first function that is e की power x plus log x, और यहाँ क्या होता है अपना नीचे वाला सेम साइन थ्री एक्स है कि नहीं, माइनस यहाँ पे देखो क्या होगा ऊपर वाला सेम, तो e की पावर x प्लस में log x अपना एज इट इज, और नीचे वाले का differentiation. तो अब यहाँ पे हम जाएंगे chain rule के पास, क्योंकि साइन थ्री एक्स, तो पहले तो हम साइन का differentiation करेंगे और फिर हम differentiation करेंगे उसके एंगल का जो कि है अपना थ्री एक्स।
अब यहाँ देखो, यहाँ तो एक और रूल लग गया भाई कि आपका फंक्शन मल्टीप्लाई हो रहा है कांस्टेंट से, तो कांस्टेंट क्या हो जाएगा derivative के बाहर, और x का derivative क्या हो जाएगा वन। चलो भाई लिखना स्टार्ट करते हैं वन बाय वन, है कि नहीं। तो dy by D x ये क्या हो गया सर, e की पावर x का derivative term by term differentiate करेंगे, e की पावर x तो ढीठ है, e की पावर x ही रहता है। अपने लल्लन भैया का derivative, भाई लल्लन भैया को जो है भूल ना जाना, वन बाई एक्स रहता है इनका derivative, वरना बुरा मान जाते हैं लल्लन भैया। साइन थ्री एक्स माइनस ये अपना एज इट इज e की power x plus log x, और साइन साइन का derivative sir cos three x, और यहाँ पे इस थ्री एक्स का derivative थ्री, वेरी गुड। नीचे जो है अपना ये स्क्वायर जो है वो एज इट इज चलेगा, तो ये हो जाएगा साइन थ्री एक्स का होल स्क्वायर। तो देखो जी ये अपना आंसर आ गया है कि नहीं है। तो इस तरीके से जो हमें रूल को यूज करना है, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ आया होगा। तो ये कुछ क्वेश्चंस देखे हमने, कुछ रूल समझे। तो आज के लिए मेरी तरफ से इतना ही था। अगर आपको जो है समझ आया ये और चीज़ें आपको अच्छी लगी है तो कमेंट करके मेरे को ज़रूर बता देना। देन आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।